तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। यह है हमारा चैप्टर 1 Gravitation और ये इसका Part-2 है। इसके पहले का जो पार्ट 1 है मैंने उसे अपलोड कर दिया है। नीचे New Indian era लिखा हुआ है, वहाँ पर क्लिक करके आप प्लेलिस्ट में जाएंगे और आपको वो पार्ट मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और ये बेस्ट क्वालिटी वाला है। मैं हूँ prashant। तो चलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स वगैरह के बारे में हमने सब कुछ देखा था, force and motion, what is gravitation and what is gravitational force. तो वो सब कुछ हम लोग ने अच्छे से एकदम डीप में पढ़ा था। Gravitation मीन्स और कुछ नहीं, अट्रैक्शन होता है, बस इतना मैंने बताया था। आज हम लोग सीखने वाले हैं Kepler's laws of motion. ठीक है फ्रेंड्स, तो केपलर के लॉज जो थे ये किससे रिलेटेड थे? स्पेस से। और जो ये प्लानेट्स होते हैं, प्लानेट्स का रिवॉल्यूशन के ऊपर ये डिपेंड थे। ठीक है, तो जो केपलर्स के लॉज ऑफ मोशन थे, केपलर्स ने 3 लॉज दिए थे। कितने? 3 laws, first law, second law और थर्ड लॉ जिसे बोलते हैं। ठीक है, तो हम लोग इसे डीप में अच्छे से पढ़ते हैं केपलर्स के तीनों लॉज को। ठीक है फ्रेंड्स, तो केपलर का फर्स्ट लॉ है, यहाँ पे देख लीजिए केपलर का फर्स्ट लॉ जो भी है, तो हम लोग सबसे पहले उसको देखते हैं। सबसे पहले हम लोग इसे समझ लेते हैं कि ये एलिप्स की फॉर्म में, देखो ये ऐसा एक सर्कल होता है मैथमेटिक्स में, ये सर्कल होता है। ठीक है, और एलिप्स जो होता है वो कुछ ऐसा टाइप का होता है, देख लो ऐसे। तो जो प्लैनेट्स होते हैं वो इसी एलिप्स के फॉर्म में रिवॉल्व करते हैं, उनका ऑर्बिट ऐसे ही होता है सन के अराउंड। ठीक है, तो इतना याद रखिएगा। ठीक है, अब उसके बाद हम लोग देखते हैं कि ये जो हमारा एस है यहाँ पर, ये है सन, यहाँ पर planet A B C D E F, ये सारे प्लानेट हैं। ठीक है, इतना याद रखिए, ये सारे के सारे प्लानेट्स हैं बस। और ये रिवॉल्व कर रहे हैं इस जो एलिप्टिकल जो पाथ है, यानी कि एलिप्स के फॉर्म में जो भी ये सर्कल है, तो इस एलिप्स के फॉर्म में ये सारे के सारे प्लानेट इस सन का को रिवॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, तो इतना आपको याद रखना है। अब हम लोग केपलर का फर्स्ट लॉ पढ़ते हैं, एकदम डीप में आपको समझ जाएगा। ऐसा बताऊंगा कि आप लोग दोबारा नहीं पढ़ना पड़ेगा, बहुत ही ईजी है। ठीक है, तो सबसे मैंने अच्छा सा नोट्स के तरीके में भी बना दिया है। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूंगा, वहां से आप लोग इस पूरी नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहले the orbit of planet is an ellipse, यानी कि सिंपल सा मैंने पहले ही बता दिया, जो ऑर्बिट होगा वो क्या होगा, एलिप्स होगा, with the sun at one of the foci. अब ये थोड़ा जो फोकाई है या फिर फोकस, ये इसको थोड़ा समझ लीजिए। जैसे ये है सर्कल, तो इसका सेंटर होता है ये, ठीक है। तो वैसे ही जो एलिप्स होता है, एलिप्स, तो एलिप्स का सेंटर नहीं होता है। एलिप्स के यहाँ पे एकदम साइड में यहाँ पे दो टाइप के पॉइंट होते हैं। यहाँ पे ये एक ही पॉइंट दिखाया है, एलिप्स में एक्चुअली दो पॉइंट होते हैं, तो इन दोनों को फोकस बोलते हैं। एक ये फोकस हो गया, एक ये फोकस हो गया, ठीक है। तो इसको फोकस बोलते हैं, ठीक है। तो जो सन होगा इस एलिप्स में जो सन होगा वो फोकस के पॉइंट पे प्रेजेंट होगा, यानी कि फोकस के पॉइंट पे प्लेस्ड होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये फोकस है, ठीक है। तो फोकस की जगह पे कौन है, सन बैठा हुआ है। तो वही बोल रहा है the orbit of a planet is an ellipse, यानी कि जो ऑर्बिट होगा प्लानेट का वो एलिप्स होगा, विद the सन, जो सन होगा at one of the foci, यानी कि एक किसी भी एक फोकस पे सन प्रेजेंट होगा। समझ गया? यही फर्स्ट लॉ है किसका, केपलर का। कितना इजी है ना। जो प्लानेट है वो ऑर्बिट में यानी कि एलिप्टिकल ऑर्बिट में रिवॉल्व करेंगे, और जो सन होगा उस एलिप्स के फोकस में प्रेजेंट होगा। सिंपल सी बात है। जैसे कि सर्कल का सेंटर होता है वैसे एलिप्स का फोकस होता है, तो उस फोकस पे सन होगा। अगर सर्कल होता तो जो सन होता वो सेंटर पे होता। समझ में आ गया? सिंपल सा। ये फर्स्ट लॉ है किसका, ये फर्स्ट लॉ है केपलर का, ठीक है। नाउ अब थोड़ा सा एक एग्जांपल फिगर का देख लेते हैं। फिगर क्या बोलता है, shows the elliptical orbit of a planet revolving around the sun, the position of the sun indicated by S, ठीक है। तो समझ गया होगा जो पोजीशन ऑफ सन है वो किससे इंडिकेट हो रहा है, तो वो हो रहा है S से। देखो यहाँ पर जो S है ये सन है, वही सब कुछ बता रहा है एग्जाम्पल में, ABCD सारे के सारे प्लानेट्स हैं, जो कि मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है, ठीक है। तो ये बहुत ही ईजी था, फर्स्ट लॉ था ये केपलर का, बहुत ईजी था। जो प्लानेट्स हैं वो इलिप्टिकल पाथ में ना कि सर्कुलर पाथ में रिवॉल्व करते हैं, और जो सन होता है वो फोकस पे प्रेजेंट है ना कि सेंटर पे, ठीक है। तो क्योंकि इलिप्स का जो सेंटर होता है वही फोकस होता है, इसलिए, ठीक है। तो इतना समझ गया होगा आपको, बहुत ही ईजी है पहला लॉ। अब दोबारा आपको कभी नहीं याद करना पड़ेगा, ठीक है। चलते हैं केपलर्स के सेकेंड लॉ की तरफ, जो सेकेंड लॉज ऑफ मोशन है जो केपलर का। मैंने इसके पहले न्यूटन के सारे के सारे लॉज ऑफ मोशन इसके फर्स्ट वाले पार्ट में बताया है, जो कि नाइन्थ के ऊपर बेस है। और आप लोग को पता होगा कि नाइन्थ से हम लोग को 20% आने वाला है, तो इसे आप लोग ध्यान में रख के ही पढ़ाई कीजिए। मैं उसका सारा का सारा जो नाइन्थ का पार्ट होगा हर एक चैप्टर में जो भी आने वाला है सब कवर करते जाऊँगा, ठीक है। तो उसको आपको ध्यान में रखना है। हम लोग पढ़ते हैं केपलर का जो सेकेंड नियम है उसे सेकेंड लॉज बोलते हैं, तो उसे हम लोग अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलते हैं सेकेंड लॉज पढ़ने। तो केपलर्स का जो सेकेंड लॉ है तो वही सेम है, ऑर्बिट प्रेजेंट है, ABCDE सारे के सारे जो ये ए है बी है ये सारे के सारे प्लानेट्स हैं। जो सन है वो वन ऑफ the foci में है, पहला लॉ पढ़ लिया है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं the line joining the planet and the sun sweeps equal areas, sweeps का मतलब कवर करना, equals areas in equal interval of time, यानी कि सिमिलर टाइम में, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल एरिया को कवर करता है कौन? अगर हम लोग एक प्लानिट से और दूसरे प्लानिट का जो लाइन है सन से ज्वाइन करते हैं तो। बोलने का मतलब क्या है, अच्छे से समझते हैं। समझ लीजिए कि ये प्लानिट ए है, ये प्लानिट बी है, और यहाँ से एक लाइन जा रही है, ये लाइन ज्वाइन किया और ये लाइन ज्वाइन किया, तो अब ये जो 1 लिखा है ये एक एरिया हो गया ना, ये एक एरिया हो गया। उसी तरह सिमिलरली सी एक प्लानिट है और डी एक प्लानिट है, ठीक है। तो ये जो सी और डी प्लानिट से एक ये लाइन ज्वाइन किया सन को और एक ये लाइन ज्वाइन किया सन को, जब ये दोनों लाइन हमने ज्वाइन किया सन को तो यहाँ पर भी एक एरिया बन गया। देखो ये भी एक एरिया है जो ब्लू से दिखाया हुआ है, ठीक है। वैसे ही ई से एक लाइन ज्वाइन किया, वैसे ही एफ से एक लाइन ज्वाइन किया सन को, तो यहाँ पर भी एक एरिया बन गया। तो ये जो एरिया है, चाहे इसका एरिया हो चाहे इसका एरिया हो, चाहे ये वाला एरिया हो चाहे ये वाला एरिया हो चाहे ये वाला एरिया हो, दोनों का एरिया जो होगा वो सेम होगा। कैसा होगा? सिमिलर, यानी कि सेम जो स्पेस होगा सेम स्पेस को कवर करेगा। समझ गया? तो सिमिलर स्पेस कवर करता है, यही बोल रहा है, यानी कि the line joining the planet, यानी कि जो प्लानेट है वो line joining the planet and the sun, sun से जो भी लाइन ज्वाइन करते हैं सारे के सारे प्लानेट, और जो भी एरिया क्रिएट होता है, जो भी एरिया बनता है वह स्वीप्स यानी cover equals areas in equal interval of time, same same time में, उसी टाइम पे इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम पे सेम एरिया को कवर करते हैं। यही है केपलर का सेकेंड लॉज ऑफ मोशन। समझ गया आप लोगों को अच्छे से? बहुत ही इजी था, बहुत ही इजी है ये केपलर्स का सेकेंड लॉ। यानी कि जितने भी प्लानेट हैं अगर उससे हम लोग लाइन ज्वाइन करते हैं सन से, तो जो भी एरिया क्रिएट होता है वो स्वीप्स करेगा इक्वल एरियाज को इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में। समझ गया आप लोगों को? बहुत इजी था Kepler second laws of motion. चलते हैं केपलर्स के थर्ड लॉज ऑफ मोशन में, ठीक है। तो बहुत इजी है, ये भी बहुत इजी है और ये सबसे इंपॉर्टेंट लॉ है। हर जगह numerical, जब हम लोग numerical यानी कि जो पीछे के क्वेश्चंस जो सॉल्व करने वाले होते हैं, मैथमेटिकल क्वेश्चंस होते हैं, उनको numerical बोलते हैं। और थियरी जो अभी हम पढ़ रहे हैं यानी कि जो थियरी लिखी हुई चीज़ें हैं, ठीक है, तो ये कंसेप्चुअल चीज़ें होती हैं, उन्हें थियरी बोलते हैं, ठीक है। तो ये थियोरेटिकल चीज़ों को अगर नहीं समझोगे तो एक भी आपको numerical नहीं आने वाला है। तो ये जो केपलर्स का थर्ड लॉ है ये सबसे इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम के एमसीक्यू में भी पूछता है। बहुत ही बेसिक के साथ पढ़ लेते हैं इसको। चलते हैं Kepler's third law.
सबसे पहले देखते हैं, ये आपको पता ही होगा ABCD एक प्लानेट है, मतलब प्लानेट्स हैं, इलिप्टिकल ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं, सन एक फोकस में है, फर्स्ट लॉ हो गया। जो भी इससे लाइन ज्वाइन करेंगे तो वो जो लाइन ज्वाइन करने के बाद जो भी एरिया क्रिएट होता है वह इक्वल एरिया को स्वीप्स करेगा in equal interval of time में। ये सेकेंड लॉ हो गया। फिर अब हम लोग पढ़ते हैं थर्ड लॉ। तो Kepler's third law of motion पढ़ते हैं। Now the square of its period of revolution around the sun is directly proportional to the cube of the mean distance of a planet from the sun. अब यहाँ पे सबसे पहले समझते हैं हम लोग कि ये बोल क्या रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले देख लो कि ऐसा एक जो अल्फा के जैसे साइन होता है इसको प्रोपोर्शनलिटी का साइन बोलते हैं, जो चिन्ह जिसे भी बोलते हैं प्रोपोर्शनलिटी का साइन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? प्रोपोर्शनलिटी का साइन, यानी कि प्रोपोर्शन दिखाता है जो, ठीक है। इतना याद रखना आपको। और इसके बाद हम लोग आप समझते हैं, यहाँ पर लिखा है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, पढ़ा होगा आप लोगों ने इनवर्सली प्रोपोर्शनल भी, ठीक है। थोड़ा थोड़ा इसको भी समझ लेते हैं हम लोग। समझ लो कि अगर लिखा हुआ है ए इनवर्सली अगर बोल दिया तो ये प्रोपोर्शनलिटी का साइन लगाओगे, और इस साइड अगर समझ लो ए इनवर्सली प्रोपोर्शनल है बी को तो 1/b लिखते हैं। अगर बोला ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बी को तो ए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बी को, 1/ नहीं लिखेंगे। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में अपने रखना है, ठीक है। तो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखना, आगे काम आएगा, ठीक है। तो अब चलते हैं फिर से, the square of period of its जो भी लिखा है रिवॉल्यूशन। समझ लो ये एक प्लानेट ए है, ये रिवॉल्व कर रहा है, यहाँ से स्टार्ट किया, रिवॉल्व करके फिर से पूरा इलिप्टिकल पाथ कवर करके फिर से यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो रिवॉल्व करते हैं तो it's period of revolution, जो पीरियड है इसके रिवॉल्यूशन का अराउंड the सन, सन के अराउंड जो भी ये रिवॉल्व किया तो यानी कि पीरियड, तो उस टाइम पीरियड को हम लोग टी से रिप्रेजेंट करते हैं। देखो ये टी है, टी है देख लो, लेकिन लिखा क्या है the square of its, यानी कि इस टी का स्क्वायर होगा, समझ गया। यानी कि जो भी यहाँ पर टी लिखा हुआ है इसका स्क्वायर होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा है the square of its period of revolution, यानी कि रिवॉल्यूशन जो अराउंड कर रहा है कोई भी प्लानेट सन के अराउंड जो भी कोई प्लानेट कर रहा है तो वो उसका स्क्वायर, तो ये टी का स्क्वायर लिख दिया टाइम पीरियड का, is directly proportional, देख लो directly proportional to the cube, यानी कि देखो यहाँ पर cube of the mean distance of planet. अब मीन डिस्टेंस का थोड़ा फंडा समझ लो, ठीक है। मीन डिस्टेंस यानी कि ये आर यहाँ पर मीन डिस्टेंस है और उसका क्यूब को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कौन, टी का स्क्वायर, यानी कि टाइम पीरियड, यानी कि पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन का स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसको, मीन डिस्टेंस के क्यूब को, ठीक है। यही है केपलर का थर्ड लॉ, समझ गया होगा आपको। अब बताता हूँ ये मीन डिस्टेंस क्या होता है। समझ लीजिए प्लानेट ए है, प्लानेट बी है, प्लानेट सी है, प्लानेट डी है, सारे के सारे प्लानेट हैं। ये सन से यहाँ पर ये बनाए, ये एक डिस्टेंस हो गया, यहाँ से एक डिस्टेंस हो गया, ये एक डिस्टेंस हो गया, ये एक डिस्टेंस हो गया, ऐसा डिस्टेंस है ना। तो मीन डिस्टेंस क्या होता है, समझ लीजिए ये एक प्लानेट ए है, ये एक प्लानेट बी है, फिर एक प्लानेट सी है, इन तीनों का जो भी डिस्टेंस है, समझ लीजिए इसका डिस्टेंस 10 है, इसका डिस्टेंस 20 है, इसका डिस्टेंस 30 है, फिर ये वाले का डिस्टेंस ऐसे ही 40 है, ये वाले का, ठीक है। तो ऐसे ही सारे के सारे डिस्टेंस को हम लोग क्या करते हैं, एवरेज निकालते हैं, मीन निकालते हैं उसका, 10 प्लस 20 प्लस अपॉन जितना भी समझ लो 2 है तो मैंने अपॉन 2 कर दिया, और जो भी यहाँ पे डिस्टेंस है वही मीन डिस्टेंस होता है। हालांकि आपको ये सब कहीं निकालना नहीं पड़ेगा, मीन डिस्टेंस डायरेक्टली दिया हुआ होगा, आपको इससे कुछ मतलब नहीं है। मैंने कंसेप्ट बताया है कि मीन डिस्टेंस क्या होता है, समझ गया। तो हर एक प्लानेट का सारा का सारा डिस्टेंस जो एवरेज है, डिस्टेंस ले करके हम लोग क्या करते हैं, उसका मीन निकालते हैं, वही होता है मीन डिस्टेंस, ठीक है। तो हम लोग फिर से देख लेते हैं केपलर्स का थर्ड लॉ। केपलर्स का थर्ड लॉ क्या बोलता है, जो पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन है तो उसका स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, देख लो यहाँ पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा किसको, क्यूब, क्यूब ऑफ किसको, mean distance of planet from the sun, जो सन से मीन डिस्टेंस है प्लैनेट्स का उस आर को, समझ गया, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे, समझ गया। Thus if r is average distance of the planet from the sun and t is its time period of revolution, यानी कि t time period of revolution है, r क्या है, r है जो यहाँ पर मीन डिस्टेंस, और अगर है तो ये ऐसे दिया होगा, यही है केपलर का थर्ड लॉ, समझ गया। यानी कि जो ये है ये केपलर का थर्ड लॉ है, इतना आपको याद रखना है, ठीक है ना। अब इसको हम लोग थोड़ा एक चीज़ और समझ लेते हैं केपलर का थर्ड लॉ को, यानी कि अब यहाँ पे एक चीज़ देख लो, अगर a directly proportional है b को, तो हम लोग हमेशा इस साइन को नहीं चाहिए, हमें इक्वल साइन चाहिए होता है जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, a को इक्वल बनाने के लिए ऐसा इक्वल साइन लिखते हैं और इस साइन को हटा करके k लिख के यहाँ पर b लिख देते हैं, जहाँ पर k क्या होता है, कांस्टेंट होता है, समझ गया। तो इक्वल साइन आ गया ना, यानी कि अगर प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटाना है तो प्रोपोर्शनलिटी के साइन को हटा करके वहाँ पे इक्वल लिख देंगे, बट वहाँ पे कांस्टेंट लिखना पड़ेगा जो कि k है या फिर c use कर लो, जो भी आपको यूज करना है तो वो लिखना पड़ता है।
ठीक है, इतना समझ गया आप लोगों को। और फिर ये b इस साइड आ जाएगा तो a by b, और ये इस साइड क्या बचेगा, सिर्फ ये k बचेगा। ठीक है, तो ऐसे ही कुछ यहाँ पर भी होने वाला है, देख लो। तो t square directly proportional to r square है, यानी कि t square is equal to k r का क्यूब हो जाएगा। समझ गया आप लोगों को। अब ये टी स्क्वायर में आर स्क्वायर इस साइड आ जाएगा, देख लो कुछ ऐसा हो गया, ठीक है। और is equal to यहाँ पे क्या बचेगा, ये के बचेगा, तो ये कांस्टेंट is equal to के। समझ गया। तो यही है केपलर्स का थर्ड लॉ। तो thanks for watching this video guys. Next video में जल्दी ही अपलोड कर दूंगा, और अपलोड हो चुकी है सारी की सारी वीडियोस नेक्स्ट अगले अगले चैप्टर्स की, तो जाके उसे आप वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाइए, सारी की सारी Science 1 एंड Science 2 की अच्छी से अच्छी वीडियो आपको मिल जाएगी। प्लीज़ शेयर कीजिए, अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक भी कीजिए। तब तक के लिए बाय, नेक्स्ट वीडियो मेरी जल्दी।